जहाँ जहाँ जाती हूँ मैं उत्तर प्रदेश में, सब जगहों से यही पता चलता है मुझे कि उत्तर प्रदेश में आज मुख्य समस्याएँ क्या हैं। मुख्य समस्या बेरोजगारी है, महँगाई है, महिलाओं की सुरक्षा है, महिलाएँ कैसे आगे बढ़ेंगी ये है, किसानों की बड़ी बड़ी समस्याएँ हैं, खाद नहीं मिलती, खाद के वितरण में समस्याएँ हैं, उसके साथ साथ फसल का दाम भी नहीं मिलता, चाहे वो धान हो, गेहूँ हो, चाहे गन्ना हो। तो ये बड़ी बड़ी मुख्य तौर पे ये बड़ी बड़ी समस्याएँ हैं। तो मुझे बताइए कि जब आपसे नेता आते हैं बात करने के लिए, राजनीतिक दल आते हैं, तो इन मुद्दों के बारे में बात क्यों नहीं होती? ये बात क्यों नहीं होती कि आज उत्तर प्रदेश में जो किसान है उसे खाद नहीं मिल रही है, उसको फसल का दाम नहीं मिल रहा है, आवारा पशु उसके खेत खाए जा रहे हैं, ये बातें क्यों नहीं होती? ये बात क्यों नहीं होती कि हम आपकी समस्याओं को सुलझाने के लिए क्या कर रहे हैं? अगर आपको फसल का दाम नहीं मिल रहा है तो हम वो दाम देने के लिए क्या करें? अगर गन्ना किसानों का चौदह हजार करोड़ का बकाया है तो सरकार किस तरह से उनको मदद कर रही है? केंद्र सरकारी वितरण केंद्र चल ही नहीं रहे हैं और जो प्राइवेट वाले हैं उनमें कभी आती है कभी नहीं आती है। अगर लाइन में खड़े खड़े किसान किसानों की मृत्यु हो रही है इसी इंतज़ार में कि एक बोरा खाद मिल जाए उनको, तो इस समस्या को हल करने के लिए कौन सा राजनीतिक दल आपसे कोई सुझाव दे रहा है?